नमस्कार मैं हूँ आचल बाबर की बरबरता के निशान अब उजागर होने लगे हैं जिने मिटाने का काम भी शुरू हो चुका है 22 जनवरी को अयोध्या में राम की प्राण प्रतिस्था इसका सबूत है वहीं ASI की रिपोर्ट में ज्यानवापी की नीचे बड़े मंदिर होने के सबूत इसको और पुकता करते हैं इस पूरे मुद्दे पर राजनिती अयोध्या से मत्रा तक बाया काशी चरम पर है आज वि समहरों के बाद राम लला की मूर्तिकार अरुन योगी राज वापस लोड गए उन्होंने प्रांट प्रतिस्था के बाद मूर्ति में फरक साज़ा किया उन्होंने बताए कि जिस मूर्ति को उन्होंने बनाया था गर्ब ग्रह में प्रांट प्रतिस्था के बाद उसमें ब भव, सांझा किये हैं। उन्होंने बताय कि जिस मूरती को उन्होंने महिनों में तैयार किया। अईोदिया में रहकर पूरी विवस्ता देखी। उसी को जब उन्होंने गर्भ ग्रह में प्रांट परतिष्ठा के बाद देखा तो उनको महसूस हुआ कि अंदर जाते ही अरुन योगी राज ने कहा कि मैं दस दिन से वही था प्रांट प्रतिस्टा होने के बाद किनारे बैठा था मैंने देखा तो लगा ये मेरा काम नहीं है अंदर जाते ही भगवान बहुत चेंज हो गए है मेरे साथ दो तिन लोग बैठे मैंने उनको बताया कि ये बहुत अलग दिख रहे है पता नहीं ये मेरा काम नहीं हो सकता है बता दे कि अरुण का स्वागत करने के लिए बैंगलोरू एयरपोर्ट पर प्रशन सकोखी इतनी भीड एकटी हो गए कि पुलिस को काफी मशक्कत करनी बढ़ गए एयरपोर्ट टर्मिनल के बाद योगी राज का स्वागत उनकी पतनी, बच्चे और परिवाड ने किया इसके फॉरण बाद पुलिस टीम उन्हें सुरक्षित वहां से निकाल ले गई बता दे कि राम नला से पहले भी अरुण योगी राज अपने हुनर से कई मशुहूर मूर्थियां बना चुके हैं और तारीफ बटोर चुके हैं सी निउस के लिए आजल प्रमार के रपोर्ट श्री कृष्ण जन्वस्थान शही इदगा मामली में विवादित जगह के कोट सर्वे पर सुप्रीम कोट द्वारा मुस्लिम पक्ष को दिये गए स्ट्वे के बाद किनर अखाड़ा की महामंडलेश्वर हिमांगी सखी मत्वरा पहुंची यहां वह शही इदगा पर जाकर विरोध जताना चाहती थी लेकिन इससे पहले पुलिस को सूचना मिल गई और उन्हें व्रिंदावन के एक आश्रम में नजरबंध कर दिया गया किनर अखाड़ा की महामंडलेश्वर हिमांगी सखी शनिवार को मुंबई से व्रिंदावन पहुंची यहां पर वह परिक्रमा मार गिस्सित चामुंडा देवी मंदर के पास एक आश्रम में रोकी यहां से वह शाही इदगा पर जाकर विरोध जतान और श्रीक्रिश्ण जन्म भूमी के दर्शन करना चाहती थी किनर अखाड़ा की महामंडलेश्वर हिमांगी सखी के शाही इदगा जाने की सूचना मिलते ही पुलिस प्रशासन में हड़कंप मचिया विरंदवन थाना प्रभारी आनंद शाही पुलिस बल के साथ आश्रम पर पहुँच गए हैं यहां पर उन्होंने हिमांगी सखी को नजरबंद करते हुए पुलिस का पहरा बिठा दिया आश्रम पर नजरबंद करने पहुंचे पुलिस ने महामंडलेश्वर हिमांगी सखी को शही इदगा जाने से रोकते हुए कहा कि मत्राज जले में धर 144 लाग हुए इसलिए किसी भी तरह का विरोध प्रदर्शन नहीं किया जा सकता इसके बाद महामंडलेश्वर हिमांगी सखी ने पुलिस से अनुरोध किया कि उनको श्रीकृष्ण जन्भूमी और बांके बिहारी के दर्शन करा दिये जाए किन्यर अखाड़ा की महामंडलेश्वर हिमांगी सखी ने पुलिस के द्वारा रोके जाने से आहत होकर आश्रम पर ही तांडव न्यत्र शुरू कर दिया उन्होंने कहा कि जैसे भगवान राम भाव्य मंदर में विराजमान हो है उसी तरह भगवान श्रीकृष्ण भी जल्ड भाव्य मंदर में विराजमान हो मैं आत्वदाह कर लूगी आप मदाह कर लूँगी आया आपने एलान किया था शाहीद का पर जाने का क्या कुछ रहा बस आपके सामने है शाहीद का जाना चाहती थी मेरी कृष्ट जनम भूमी मेरे काना को जनम भूमी मूल जनम भूमी की मांग करना चाहती थी एसा इस सर्वे को जो रोका गया है क्यों रोका गया है उसकी बात करना चाहती थी मगर आज मुझे यही रोक लिया गया कि भई नहीं आप नहीं जा सकती है ये 144 की धारा लागो हो चुकी है अब मेरे पूँचने पर ही 144 की धारा लागो होनी थी बताइए मैं पूछती हूँ क्या मेरे पूँचने पर एक किनर क्या चाहती है जिस तरह से भवे राम जनम भूमी का निर्मान हुआ राम भूम जनम भूमी सज गई दज गई चहू और राम राम हो गया राम राज्यकस तापित हो गया क्या ये सक्षी नहीं चाहेगी ये सक्षी यही चाहती है कि मेरो गिरदारी मेरो बांके बिहारी को जनम भूमी भी सजे मेरो काना को जनम भूमी सजे मेरो काना को जनम भूमी मुक्त हो पूछता है सारा भारत के काना को जनम भूमी कब मुक्त होएगो अब प्रशासन ने आपको यहां नजरबन कर दिया इसके बाद क्या कतम होगा आपको अब इसके बाद क्या कर सकती हूँ प्रशासन के आगे तो कोई जा नहीं सकता ना सही कह रही हूं कि नहीं प्रशासन के आगे कौन जा सकता है अब उन्होंने कहा है आप यहीं रुकिए आप यहां से बाहर नहीं जा सकती है तो ठीक है तो अब मैं यहीं बैठी हूँ जनम भूमी के दर्शन प्रशासन ही लेके जाके करवाए मुझे अपनी गाली में ले जाए और जन्म बूमी के मुझे दर्शन कराए मेरे काना के दर्शन करा दे महामंडली इश्वर हिमांगी शखी ने बताय कि श्वही इदगा का सर्वे होने से सही तथ्य सामने आएंगे उन्होंने मुस्लिम समाज से अपील करते हुए कहा कि जब उनको लगता है वहां मंदिर जैसा कुछ नहीं है तो फिर वह सर्वे रोकने के लिए कोट में प्रातना पत्र क्यूं लगाते हैं उन्होंने कहा कि वहतों केवल अपने आराध्य कृष्ण की आराधना करना चाहती है सीन्यूस के लिए अंकुर कुमर्या के पोट हल्दवानी पहुंचे कॉंग्रेस के वरिस्टनेता आचारे प्रमोध कृष्णम ने कॉंग्रेस के वरिस्टनेता आचारे प्रमोध कृष्णम ने कहा कि श्री राम किसी भी पार्टी के नहीं है इसलिए कॉंग्रेस सहित सभी विपक्षी दलों के नेताओं को अयोध्य मंदिर जाना चाहिए था भगवान श्री राम के मंदिर में जाने के लिए निमंतरण की आवश्यक्ता नहीं होती और यदि निमंतरण आए तो यह मनुष्ट का सोभाग है मुझे लगता ही बहुत बड़ी गलती है और जिन राजिनेतिक पार्टियों ने जिन राजिनेतिक नेताओं ने भगवान राम के मंदिर के निमंतरण को अस्विकार किया है उन्हें जल्दी ही अपनी गलती को स्विकार कर जाना जाए राम भारत की आत्मा है राम के बिना न भारत की कल्पना की जा सकती है न भारत के लोक्तंद्र की ये अयोध्या में उनकी जो जनबूमी का मंदिर है इसको किसी एक पार्टी का समझ लेना ये ठीक नहीं है और राम के मंदिर के निमंतन को अस्विकार करना मैं समझता हूँ कि बिल्कुल उचित नहीं था और ये एक गलती हुई है विपक्षे विपक्ष को इस गलती को सुधारने की अपनी गलती को स्विकार करने की जो मैं समझता हूँ कि सद्गुद्धी भगवान दे तुजाद अयोध्या में राम के नाम की गंगा बह रही थी, डुपकी भी लगानी चाहिए थी, जो नहीं गए उन्हें अयोध्या जाना चाहिए और अपनी गलती को सुधारना चाहिए वहीं आचार प्रमोध कृषणम ने यहे भी कहा कि कॉंग्रेस पार्टी राम विरोधी हो ही नहीं सकती क्योंकि कॉंग्रेस महात्मा गांधी की पार्टी है वहे महत्मा गांधी जिनकी सभा की शुरुवात रगुपती रागव राजा राम पतीत पावन सीता राम से हुआ करती थी कॉंग्रेस पाइटी राम विरोधी नहीं हो सकती है कॉंग्रेस महत्मा गांधी की पाइटी है वो महत्मा गांधी जिनकी सभा की शुरुवात रगपती रागव राजा राम पतित पाव अनसीता राम से हुआ करती है तो वो कॉंग्रेस जो महत्मा गांधी की पाइटी है वो राम विरोधी नहीं हो सकती है कॉंग्रेस पार्टी में कुछ ऐसे नेता हैं जो महत्मा गांधी की रास्ते से हटा करके कॉंग्रेस को बामपंध के रास्ते से हट कर कॉंग्रेस नेत्रत को इन लोगों से बचना चाहिए कॉंग्रेस जो महत्मा गांधी की पार्टी है वहराम विरोधी नहीं हो सकती लेकिन कॉंग्रेस पार्टी में कुछ ऐसे नेता हैं जो महत्मा गांधी के रास्ते से हट कर कॉंग्रेस को बामपंधी के रास्ते पर ले जाना चाहते हैं कॉंग्रेस नितरत्व को इन लोगों से बचना चाहिए इसके अलाबा उन्होंने 2024 लोगसभ़ चुनाप को लेकर चर्चा भी की अंकुर कुमडिया सीन्यूज जहां एक और दोनों समुदाय के लोगों में बैर है वहीं अमेठी सनातन धर्म वा भगवान राम की प्रती आस्था रखने वाली रामभक्त शबनम शेख राम लिला के दर्शन के लिए मुंबई से पैदल चल कर पहुँची जहां उनका भव्य स्वागत किया गया शबनम शेख मुंबई से आयोध्या के लिए पैदल चल रही है शबनम शेख यह यात्रा 38 दिनों से लगातार कर रही है शबनम शेख पैदल यात्रा करती हुई अमेठी पहुँची जहां उनका स्वागत किया गया जगदीश पूर्थ खाना शेत्र के अंतरकत मगौली गाउं के पास कारसेबक मुस्लिम समुदाय के लोगों ने शबनम शेख के बुर्खा फेहन कर आयोध्या जाने पर विरोध चताया जगदीश पूर के राजी गंज पहुचने पर शबनम शेख का सनातनी भक्तों ने स्वागत किया राम भक्तों ने शबनम शेख को फल खिलाया शबनम शेख का काफिला आयोध्या की तरफ बढ़ता जा रहा है यहां से 70 किलो मीटर की यात्रा पूरी करने के बाद वे भगवान राम लला के दर्शन करेंगी विरो रिपोर्ट सी न्यूज आगरा आज विशेश में बस इतना ही कल होगी फिर से मुलाकात नए विशर के साथ तब तक के लिए नमस्कार झाल